C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है श्रिंखला कविता मंजरी इस श्रिंखला में आज सुनते हैं कविता चांद से थोड़ी सी गप्पें मित्रो, कविता मंजरी कारिक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है कारिक्रम की इस श्रिंखला में हम आपके लिए लाए हैं हिंदी के प्रमुक कवियों की कुछ महत्वपून रचनाएं इस क्रम में आईए सुनते हैं शमशेर बहादुर सिंख की कविता चांद से थोड़ी सी गप्पें गोल हैं खूब मगर आप तिर्चे नजर आते हैं जरा आप पहने हुए हैं कुल आकाश तारों जड़ा सिर्फ मूँ खोले हुए हैं अपना गोरा चिट्टा गोल मटोल अपनी पोशाग को फैलाय हुए चारों सिंथ आप कुछ तिर्चे नजर आते हैं जाने कैसे खूब हैं गोके वा जी वा हमको बुधु ही निरा समझा है हम समझते ही नहीं जैसे के आपको बीमारी है आप घटते हैं तो घटते ही चले जाते हैं और बढ़ते हैं तो बस याने के बढ़ते ही चले जाते हैं दम नहीं लेते हैं, जब तक बिलकुल ही गोल ना हो जाएं, बिलकुल गोल ये मरज आपका अच्छा ही नहीं होने में आता है ये ना होता, तो कसम से हम सच कहते हैं, आप से शादी कर लेते हैं, फॉरण आप हसते हैं, मगर यूँ भी दिल खीश तो लेते ही हैं आप समुंदर की तरहें, और मैं बेचैन सी हो जाती हूँ उसकी लहरों की तरहें, ज़ार भाटा सा अजब जाने क्यों उटने लगता है खयालों में मेरे, खामा खाम जाओ हटो, ऐसे इनसान को हम प्यार नहीं करते हैं मुँ दिखाए ही फक्त, जो मेरा सर्बस मांगे और फिर खात ना है, मुफ्त में कविताएं सुने अपने दिल की ना बताए, जब भी आए, यूहीं उलजाए ऐसे इनसान को हम आखिर तक प्यार नहीं करते हैं हाँ, समझ गए? मित्रो, चांद से थोड़ी सी गपें कविता में एक छोटी सी बच्ची चांद से बाच्चीत करते हुए कहती है कि तुम तारों भरे आकाश की पोशाक चारों तरफ फैलाए गोल, मठोल, गोरी चेहरे में तिर्चे नजर आ रहे हो क्या तुम्हें घटते और बढ़ते रहने की कभी ठीक नहुने वाली बिमारी है? तुम सभी को प्यारे लगते हो, परन्तु तुम कभी कहते क्यों नहीं हो? कुछ इन भावों की है ये कविता मित्रो, इस कभीता के भाव पर आधारे सुन्दर सा एक चुत्र बनाईए और हाँ, अगर हो सके तो एक कभीता भी लिख लीजिए क्यों? अभी आप सुन रहे थे ये कविता विशय सैयोजन रविंद्र कुमार ध्वन्यंकन बटी लैंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम कभीता वाचन नीरज शर्मा निर्मान सहयोग विमलेश चौधरी ध्वनी संपादन एवं निर्मान अजीत होरो तथा प्रस्तुती C-I-E-T-N-C-E-R-T नई दिल्ली